हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Study With Ravi पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 1000 Gk GS important mix question का पार्ट थर्ड इस वीडियो के माध्यम से पढ़ने वाले हैं, जिसमें दोस्तों नेक्स्ट 20 प्रश्नों को पढ़ेंगे। सभी प्रश्न दोस्तों इंपॉर्टेंट हैं, तो आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि गायत्री मंत्र किस पुस्तक से लिया गया है? तो यह दोस्तों ऋग्वेद से लिया गया है। अगला प्रश्न है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो यह दोस्तों देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्राह्मी लिपि को किसने स्पष्ट किया? तो यह दोस्तों जेम्स प्रिंसेप के द्वारा स्पष्ट किया गया। याद रखिएगा कि अशोक अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम जो पढ़ा गया तो वह जेम्स प्रिंसेप के द्वारा पढ़ा गया था। और फ्रेंड्स अशोक के शिलालेख जो लिखे गए हैं तो वह ब्राह्मी लिपि में लिखे हैं। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन सी 28 फरवरी को। फ्रेंड्स 28 फरवरी को सी वी रमन का जन्मदिन होता है, उन्हीं के जन्मदिन पर राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। फ्रेंड्स सी वी रमन को 1930 में फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा यह नोबेल प्राप्त करता है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर रहेगा ऑप्शन बी 29 अगस्त को। 29 अगस्त को दोस्तों मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर दोस्तों राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। इन्हें दोस्तों हॉकी का जादूगर भी बोला जाता है, जो कि एक हॉकी के प्रसिद्ध खिलाड़ी थे। फ्रेंड्स यह इलाहाबाद से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर साक्षरता दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन सी 2 दिसंबर को। फ्रेंड्स 2 दिसंबर को कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 24 फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन सी 14 सितंबर को। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया। ठीक है, इसी कारण दोस्तों 14 सितंबर को प्रत्येक वर्ष हिंदी दिवस मनाया जाता है। आपसे पूछा जाए कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो यह दोस्तों 10 जनवरी को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि शिक्षक दिवस किस दिन मनाया जाता है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी 5 सितंबर को। 5 सितंबर को प्रत्येक वर्ष शिक्षक दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो यह दोस्तों 23 फरवरी को मनाया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिकित्सक दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन सी 1 जुलाई को।
अगला प्रश्न है कि नौसेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी 4 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी 31 अक्टूबर को। फ्रेंड्स 31 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। इस दिन दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन होता है और उन्हीं के जन्म दिवस पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। आपसे पूछा जाए कि पहली बार राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया गया, तो यह दोस्तों 2014 में मनाया गया था। मतलब 2014 से दोस्तों राष्ट्रीय एकता दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। फ्रेंड्स सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा भारत में जितनी भी देसी रियासत थी उन सभी का विलीनीकरण किया गया था। इसी कारण इन्हें इन्हीं के जन्म दिवस पर एकता दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए 11 मई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी 15 जनवरी को। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय विधि दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन बी 26 नवंबर को। फ्रेंड्स राष्ट्रीय विधि दिवस या फिर राष्ट्रीय कानून दिवस जो मनाया जाता है वह छब्बीस जनवरी छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। फ्रेंड्स इसी दिन ही संविधान दिवस भी मनाया जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स 26 नवंबर को संविधान बनकर तैयार हुआ था। ठीक है, तो याद रखिएगा। और फ्रेंड्स यह पहली बार जो मनाया गया था तो 2015 में मनाया गया था। अगला प्रश्न है कि मलेरिया दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी 25 अगस्त को। अगला प्रश्न है कि शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर है ऑप्शन ए 30 जनवरी को। 30 जनवरी को दोस्तों गांधी जी शहीद हुए थे। याद रखिएगा कि 30 जनवरी 1948 को गांधी जी शहीद हुए थे, इसी कारण प्रत्येक वर्ष शहीद दिवस मनाया जाता है। भारत में दोस्तों दो दिन शहीद दिवस मनाया जाता है, एक 23 मार्च और फ्रेंड्स 30 जनवरी। 23 मार्च को दोस्तों भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी, इस कारण 23 मार्च को भी शहीद दिवस मनाया जाता है और 30 जनवरी को गांधी जी के शहीद होने पर भी शहीद दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि संचायिका दिवस किस दिन मनाया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी 15 सितंबर को। और अगला प्रश्न दोस्तों और लास्ट क्वेश्चन रहेगा आज की इस वीडियो का कि सामाजिक अधिकारिता स्मृति दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही उत्तर रहेगा ऑप्शन डी 20 मार्च को। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे 20 इंपॉर्टेंट प्रश्न और आज दोस्तों हमने इस सीरीज के तीन पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। सभी पार्ट दोस्तों इंपॉर्टेंट हैं, अगर आपने इससे पहले दो पार्ट नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसे भी जाकर जरूर देखिएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।